नमस्कार, इस अंक में आप जारखन के गाउं टोला से जुड़े 50 खबर सुरेंगे जो कि क्राइम, साइबर अपराज, सड़क दुरगटना, लोगों की समस्या से जुड़े खबर सामिल होंगे यदि आप अपना समस्या भेजना चाहते हैं, तो वाट्सेप नमबर 733-06-877 पर भेज सकते हैं, जो कि इस अंक में अगले दिन सामिल होगा मुख्य मंत्री हेमन सुरें ने कहा है कि बर्ष 2021 को नियुक्तियों का साल बनाना है, सभी भी भागों में रिक्तियों की समिक्छा करते हुए, जीतने भी पद रिक्त हैं, जल्द भरे जाएंगे जार्खन करमचारी चयन अयोक को 9215 पदों पर नियुक्ति के उन संसा भेजी गई है, मुख्य मंत्री ने समय पर पर परिक्छा कराने का निर्देश दिया है मुख्य मंत्री हमांसुरे ने कहा है कि जाती अवासिय आय परवान पत्रों के लंबित आवेदनों को जल्द निप्टारा करे आसु लिपिक के 454 और नीम्न बर्गिय लिपिक के 524 पदों को संस्वधित कर जल्द भाली का निर्देश मिला है सोना चांदी के दावों में गिरावट के साथ सोना खरीद का मुल 460 रुपे प्रति दस गराम जबकि सोना बिगरी का मुल 460 रुपे प्रति दस गराम वही चांदी का मुल 460 रुपे पचास पैसा प्रति दस गराम रहा भवन निर्मान विभाग के सिवा निवरित कारेपाला का अभियंता पिके सिंग ने कहा है कि जार्खन का भवन निर्मान विभाग देश के किसी भी राजे से कम नहीं है गिरीन एंड क्लीन राची अभियान के ताहत नए साल में राची नगर निगम छेत्र में 265 CNG अटो को परमिट मिलेगा है जार्खन मोसम विभाग ने 5 दिनों का पुर्वानमान के साथ बताया है कि अगले 5 दिनों तक मोसम सुस्क रहेगा निम्तन तापमान में कोई विशेस बदलाव की उमीद नहीं है क्रिसी विभाग ने किसानों के बीच 25 कोल रूपए की लागत से मोटर पॉंप और पाइप बितरन करेगा जिसके लिए किसानों को 90 परतिशत तक अनुदान दिया जाएगा खाद पूर्तिव अबित मंत्री रमेश्वरुराव ने किसानों से 15 दिन तक धान खरीद परोक लगाते हुए काया है कि किसान परिशान ना हो किसानों से 15 फरवरी तक धान की खरीद की जाएगी मांडर परखंड के चोसर डिल्डरों को कारण बताव नोटिस जारी किया गया है बता दे सभी डिल्डरों ने नौवंबर माह में बिना आहार उठाव के ही बित्रन का रिपोर्ट दिखाया है नामकुम मांडर करणा सड़क हाथसे में तीन लोगों की मोठ हो गई है जबकि अने तीन लोग घायल हो गए है लाते हार सदर थाना छेतर के धूगिला गाउ में मंगलवार की साम छापे मारी करने गए उतपाद विभाग के छापे मारी दल पर ग्रामिनों ने हमला कर दिया है गिरी डी के गांडे थाना छेत्र में सड़क दुर्घाटना में एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत हो गई बतादे बाइक और एसकार्पियों में टकर हुई थी महेंद्र सिंग धौनी दौरा कलक नाथ मूर्गी के पालन के बाद किसान भी अब कलक नाथ मूर्गी पालन करने की मांग कर रहे हैं दुमका जिला के मसलिया पूलिस ने दो पसुत असकर को गिरफतार किया है बतादे ट्रक दौरा मौसीत असकर कर ले जा रहे थे योगा पटी परखंड के मट कोटा गाव इस्थीत राम जान की मंदीर परिसर के तलाब में डूबने से एक व्यक्ति की मौथ हो गई है गरामिनों के अनुसार असनान के दवरान डूबने से मौथ हुई कोडारमा के खिसानों ने किरिसी कानून के बिरोध में चल रहे अन्दोलन के समर्थन में बुधवार को रैली निकाला रांची में तैनाथ टाइगर जवान अब बीट पुलिसिंग करेंगे बताजे राची के सीटी स्पी सोरव ने निर्देश दिया है गोडा जिला के ललमटिय थाना के केंदुवा तलाव में डूबे सेराजुदिन अंसारी का सोव तीन दिन बाद एंडी आरेफ की टीम ने निकाल लिया है हजारी बाग के बढ़का गाउं थाना छेत्र में सराब छापे मारी के दौरान 85 बोतल अबैज सराब एवं 16 बोतल को रेक्स सीरफ बरामत किया गया राची उपायुक्त ने बुद्धवार को पंडरा इस्थीत राजकिये मध विद्याले का अउचित निरेक्षन किया जिसमें मौडल इस्कूल के तहत लगने वाले स्मार्ट कलास के लिए जारी हैंड होल्डिंग ट्रेनिंग सो समय पूरा कराने का निर्देश दिया खोटी जिला में डैन प्रथा उन्मुलन को लेकर जगरूपता रथ निकाला गया कोडारमा थाना अंतरगत तारा घाटी के पास अग्यात वाहन की चपेट में आने से बाइक सवार बच्चे की महत हो गई उसकी पहचान रुद्रांस भर्दवाज पिता राजू सिंग के रूप में हुई है पलामु जिला के किसानों को के सिसी देने के उदेशे से तरहसी, पनवा, रामगर, उटारी रोड, पिपरा, परखंड में सीवीर लगाया गया जिसमें 962 लोगों ने आवेदन दिया रांची जिला परसासन ने कोविन-19 के उलंगन पर 6 दुकानों को नोटिस दिया है पलामु जिला के मनात्तू इमाम गंज मुख्य मार्ग पर जमुवा पूल के पास बुद्वार को बस की छट पर बैठे बराती बिजली के तार की चपेट में आ गया जिसे करेंट लगने के कारण दो लोगों की मौत हो गई जबकि अन्य दो लोग घायल हो गया है गीरी डी के गांडे थाना छेतर के पास सड़क दुर घातना में एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत सदर अस्पताल में इलाज के दोरान हो गई बिधायक ढूलू मातों की जमानत को रद करने के लिए सुप्रीम कोट में कतरास की एक महिला ने याजक्या दाखिल की है अखिल भारतिये छात्रिये महा सभा युवा पर्देश के उपाद्यक्ष इंद्रेजीत सिंग बने मेर आसा लकला ने बुद्धवार को बर्यातु में सरक और नाली निर्मान का सिलन्यास किया बता देया अयोजना 45 लाख रुपय की है जार्खन पर्देश नियोन्याले की मदद से 20 युवाओ को रोजगार मिला है इस भरती कैम्प में इनोव सोर्स प्राइवेट लिमिटेड विकेस ग्रूप करनाटक ने भाग लिया राची के चुटिया इलाका इस्थित सरकारी बस डिपो के पास एक अगयात लास मिली है पुलिस सोग को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टन के लिए रिम्स भेज दिया है राची गुमला राश्ट्रिय राजमार्क 43 की बदहाली का दंस जनता पिछले कई माह से जहल रही है 22 के करनवानों के गुजरने से सड़क जर्रा हो चुकी है बतादे कई गड़ों में तबदील हो गया है राची में वाट्सेप और इस्टाग्राम के जर्ये देवेपार का धंदा तेजी से अपना पाव पसार रहा है बतादे छापेमारी के दवरान देवेपार से जुड़े नए नए मामले सामने आ रहे है कार्तिक महिना खतम होते ही मटन चीकन के दाम बढ़ने लगे है बतादे चीकन मटन के दामों में काफी तेजी के बावजूद भी ग्राहा खरीदारी करते दिखे परतिबंधित पान मसाला बेचने वालों के खिलाप करवाई जारी है बतादे राची में 166 दुकानों का 35,000 रुपे तक चलान काटा गया 15 अधिसंबर से राची के 54 नीजी इसकूलों में BPL कोटे से होगा नमांकन जिसमें 556 बचों को परवेश मिलेगा साधी ब्या में जुलूस्ट परदर्शन परोक लगी है इसके बावजूद भी इसकी खुल्ले आम धजिया उड़ाई जा रही है लोग जम कर डांस करते दिख रहे है साधी ब्या में 200 से ज्यादा लोग दिखे तो दो वर्स तक की सजा हो सकती है बतादे जमसेदपूर अपर जिला दंदा अधिकारी ने आदेश जारी किया है धनबाद नगर निगम ने बैंको से कहा है कि 5 दिखंबर तक हर हाल में फुटपात विक्रताओं को 10-10 रूपय का रिन दे बतादे यहरीन प्रधान मंत्री पत विक्रता आत्मनिर्भन नीधी योजना के तहत देना है ITI A.S.M. के कैंपस प्लेस्मेंट में एक छात्र को जपान की कमपनी लिक्विंज ने 48.38 लाग का पैकेज उपर किया है कूल 101 स्टूडेंट सलेक्ट हुए है जहरीया सिंद्री मुख्य स्वाग पर धनबाद नगर निगम ने जहरीया कत्रास मोड से सिंद्री डोमगर तक 700 पोल LED लाइट लगाने की योजना बनाई है पाकूर में अलकत्रा का ड्रम फटने से आठ लोग जूल से है जिसमें तीन बच्चों की हालत गंभीर बताई जा रही है लैंस नायक परमबीर अलवट एका की 49 पुन्यतिति आज मनाई जाएगी आप परमबीर अलवट एका की यादो में दो सब्द कोमेंट बॉक्स में अवस लिखे धन्यवाद आप लोगों में से बहुत ने अपने अपनी समस्या को भेजा है पर आपकी समस्या आदे उधरी होने के कारान सामिल नहीं किया गया है अता आपसे अनुरोध है कि अगली बार समस्या भेते समय अपना नाम ग्राम परखंड थाना और जीला के साथ समस्या के बारे में कम से कम 50 सब्द अवस लिखे अन्याथा आपकी समस्या सामिल नहीं हो पाएगी